हेलो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं आलू का नाश्ता। बच्चों के लिए बना रहे हैं स्कूल के टिफिन के लिए, जो बहुत टेस्टी बनेगा। प्लीज़ वीडियो पूरा देखिए। अगर मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। अब हम नाश्ता बनाना शुरू करेंगे। हमने आलू को उबाल करके रख लिया था और उन्हें छील लिया है। अब उनके छोटे छोटे टुकड़ों में हम काट लेंगे। एक बॉल में काट करके रख लेंगे पूरे आलू। आप चाहें तो इन्हें ग्रेट भी कर लें, पर हम आज ग्रेट नहीं करेंगे, मैश करेंगे। और हम आज पराठे जो बना रहे हैं आलू के, वो थोड़ा अलग तरीके से बना रहे हैं। आलू के पराठे किसको नहीं पसंद होते? आलू के पराठे तो सभी को पसंद होते हैं, बड़े हों या छोटे, सभी को बहुत अच्छे लगते हैं आलू के पराठे। मेरे घर में तो मेरे बच्चों को बहुत पसंद है आलू के पराठे, इसलिए आज मैं वही बना रही हूँ उनके लंच के लिए। आलू के पराठे का अब हम मसाला बना लेंगे, जिसके लिए हमने लिया है लहसुन, अदरक और हरी मिर्ची। इन्हें हम थोड़ा सा मोटा मोटा पीस लेंगे, क्योंकि बच्चों को अगर मिर्ची आ जाती है खाने में तो वो निकाल देते हैं, इसलिए हमने पीस के डाली है। अब हम आटा लेंगे, जिस आटा से हम रोटी बनाते हैं उसी को हम आज पराठे बनाएंगे। हमने डाली है दो चम्मच सौंफ, जीरा और नमक और धनिया पाउडर, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि हमने हरी मिर्ची डाली थी इसलिए बहुत कम हमने लाल मिर्ची डाली है। अब हम धनिया डालेंगे बहुत सारी, और एक हमने प्याज ली थी जिसे बारीक काट लिया है। जो मसाला बनाया था लहसुन, अदरक और हरी मिर्ची का, वो डाल लेंगे। अब इसे अच्छे से हम मिला देंगे सबको। अगर पानी की ज़रूरत होगी तो हम डालेंगे, नहीं नहीं डालेंगे। पहले हम अच्छे से आटा को गूंथ लेंगे बिना पानी से। उसके बाद थोड़ा सा पानी डाल करके आटा को गूंथ करके रख लेंगे। जैसा हम रोटी के लिए आटा बनाते हैं वैसे ही बनाएंगे। और एक बड़ी सी लोई लेंगे और सूखा आटा लगा करके इसकी बड़ी सी पूड़ी बेल लेंगे। पराठा ना भरने का झंझट ना कुछ, और बहुत जल्दी बन जाते हैं झटपट बिल्कुल। जो हम आज पराठे बना रहे हैं ये पराठे तो बच्चे भी बना सकते हैं, क्योंकि इसमें भरना कुछ नहीं है। पूरा सबको मिलाओ एक साथ मसाले और आटा को, और हमारे पराठे का आटा बन जाएगा।
अब हम बेल करके ऐसे रख लेंगे। हम पूरे एक साथ नहीं बेलेंगे, पहले हम एक बेल लेंगे, उसके बाद तवा गरम करके हम वहीं सेकते जाएंगे और गैस में और बेलते जाएंगे। अब हम तवा गरम कर लेंगे। हमने लोहे का तवा लिया है। पहले हम दोनों साइड अच्छे से पलट करके पराठे को सेक लेंगे। जब दोनों साइड सिक जाएगा उसके बाद हम तेल लगाएंगे। तेल या बटर, घी, जिससे आपको बनाना हो उससे बना लीजिए, पर हमने तेल से बनाया है। अब हम दूसरी साइड भी अच्छे से लगा देंगे ब्रश से और पलट करके इसे दोनों साइड अच्छे से सेक लेंगे गोल्डन होने तक। आलू का पराठा पूरा दिन सॉफ्ट रहता है। ये अगर लंच में दोगे तो वो कड़ा नहीं होता है और इसमें सब्जी चटनी की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है क्योंकि इसमें मसाले डले हैं। अब हम दूसरा पराठा ही ऐसे सेंक लेंगे। देखो हमारा कितना अच्छा पराठा बना है। ये पराठे बिना भूख के भी अगर दो की जगह चार खावेंगे, इसलिए पराठे आप भी ज़रूर बनाइए, आपके बच्चों को बहुत पसंद आएगा। और कमेंट करके ज़रूर बताना कि मेरा वीडियो आपको कैसा लगा। हमने ढेर सारे पराठे बना लिए हैं दस मिनट में। इसे आप चटनी के साथ या सॉस के साथ भी खा सकते हैं। अब हम बटर लगा देंगे। बटर से और भी टेस्टी हो जाएंगे हमारे पराठे। हमारे गर्मा गर्म आलू और आटा के पराठे बनकर रेडी हो गए हैं, तैयार हो गए हैं।